हेलो फ्रेंड, नमस्ते। मैं हूँ नेहा और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे किड्स स्पेशल। इससे पहले वीडियो में मैं आपको स्वर के दो अक्षर लिखना सिखाई थी, अ और आ, जिससे, जिसको डॉट्स बना के मिला के लिखना था, जिससे कि हमारे बच्चे आसानी से, जो हमारे प्लेवे के बच्चे हैं, जो प्राइमरी सेक्शन के बच्चे हैं, nursery LKG, like nursery LKG UKG, ये आसानी से उन बिंदुओं को मिला के, डॉट्स को मिला के आसानी से स्वर को लिख सकते हैं। तो आज मैं आपको पूरे स्वर, उन सारे अक्षर, स्वर के सारे अक्षर को लिखना सिखाऊँगी। तो आइए शुरू करते हैं। ये आप देख रहे होंगे कि रेड पेन से मैंने डॉट बना लिया है। वैसे तो ये मेरे डॉट्स बने हुए हैं, लेकिन मैं फिर आपको डॉट्स बना के दिखाऊंगी कि कैसे डॉट्स बनाए जाते हैं। ये तो आपने देख लिए हैं कि मैंने रेड पेन से पहले ही डॉट्स बना लिए हैं। तो आइए मैं इनको मैच करके आपको लिखना सिखाती हूँ। जैसे ये डॉट्स हैं मेरे, इन तीनों डॉट्स से को मैच करेंगे ऐसे, फिर इस डॉट को इस डॉट से, तो ये डॉट्स ये डॉट्स मिला के मैं स्वर लिखना आपको दिखाई हूँ, कैसे स्वर लिखा जाता है। तो आइए इसको एक बार पढ़ लेते हैं। अ, आ, ई, बड़ी, उ, बड़ा उ, री, ए ए, ओ, औ, अंग, आह। ये आपने देखा कि ये पूरे स्वर कंप्लीट हो गए हैं। अब मैं आपको डॉट्स बनाना सिखा देती हूँ। मैं पहले वीडियो में आपको ओ और आ का डॉट्स बनाना सिखाई हूँ। आज मैं आपको ई का सिखाती हूँ। पहले हम ऊपर डॉट्स लगाएँगे, फिर नीचे, फिर उसको शेप देते हुए। जब इसी तरह हम बड़ी ई का भी बनाएँगे। ऊ का, जैसे अ का हम बनाए थे, वैसे ही हम ऊ का भी बनाएँगे। री, ए, आई। ये हमारे हो गए स्वर। मैं आपको बिंदु बना के भी दिखा दी। तो ये मैं दो लाइन में इसलिए बनाई हूँ ताकि छोटे बच्चों को एक लाइन में, सिंगल लाइन का यूज़ करने में प्रॉब्लम होती है, वो छोटा लिख नहीं पाते हैं। अगर हम उन्हें स्टार्टिंग में डबल लाइन का यूज़ करके सिखाएँ तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहता है और वो आसानी से अपने अक्षर को लिख लेते हैं। तो प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.